हेलो welcome back guys, स्वागत है आपका डिफेंस रिसर्च ऑफिशियल सब्सिडी फॉर स्टॉक।
सो गाइज आज है 10 जुलाई 2023 और इस वीडियो में एक बार फिर से आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वेदांता शेयर प्राइस के फ्यूचर मूवमेंट्स को लेकर के। तो वेदांता में काफ़ी सारे अपडेट्स लगातार आ रहे हैं और कल भी इसके अंदर अपडेट आया था, एक दिन पहले भी स्टॉक में अपडेट आया था। अगर हम बात करें रिसेंटली 28 जुलाई को अपडेट आया था। 28 जुलाई को इस कंपनी के बोर्ड की तरफ से ही बताया गया था कि इन्होंने Vedanta Foxconn semiconductor private limited का 100% एक्विजिशन करने का फैसला लिया, प्लस इसके साथ में वेदांता डिस्प्ले लिमिटेड का भी इन्होंने जो है 100% एक्विजिशन करने का फैसला लिया, यानी कि होली ऑन सब्सिडी कंपनी इनको बनाने का वेदांता की तरफ से ये अनाउंसमेंट आया था। जिसके बाद स्टॉक के अंदर ठीक ठाक थोड़ा बहुत स्टॉक में पॉजिटिव मोमेंटम बना हुआ है। लेकिन इसके बाद अभी स्टॉक में फिर एक न्यूज़ आता है और उस न्यूज़ में ये बताया जाता है कि जो फॉक्सकॉन है उसने डिसाइड किया है कि वो इस डील में से क्या करेगा, अपने आप को विड्रॉ कर लेगा। यानी ये जो जॉइंट वेंचर वेदांता के बीच में और ताइवान की जो फॉक्सकॉन कंपनी थी इसके बीच में जो एक एग्रीमेंट हुआ था, जो इन्होंने एक जॉइंट वेंचर क्रिएट किया था सेमीकंडक्टर फैसिलिटी प्रोडक्शन फैसिलिटी लगाने के लिए गुजरात में धोलेरा के अंदर, तो उसको इन्होंने यहाँ पर अब क्या कर लिया है, विड्रॉ कर लिया है। और कंपनी की तरफ से, फॉक्सकॉन की तरफ से हालांकि ऐसा फिलहाल अभी कोई रीज़न जिसकी तरफ से नहीं बताया गया है, लेकिन अब ऐसे में सवाल काफ़ी सारे इन्वेस्टर का ये आ रहा है कि इसके बाद क्या होगा। देखिए इसके बाद कोई दिक्कत नहीं होगी, बिकॉज यहाँ पर बड़े जो एक्सपर्ट्स हैं और जो कंपनी है उसकी तरफ से क्लियर कर दिया गया है कि इस डील के बाद जो है इसके जो विड्रॉ होने के बाद कोई भी यहाँ पर इनके प्रोजेक्ट के ऊपर कोई भी असर नहीं पड़ेगा। देखिए यहाँ पर आप देखिए न्यूज़ अभी एक थोड़ी देर पहले ही आई है और इसके अंदर एक अच्छा अपडेट उन्होंने दिया है। No impact on India semiconductors fab goals, Foxconn pulling out of chip joint venture with Vedanta. तो यहाँ पर जो फॉक्सकॉन के और वेदांता के बीच में जो एक एग्रीमेंट साइन हुआ था इन्वेस्टमेंट करने के लिए इंडिया के अंदर, जिसके बाद जो है ऐसा कहा जा रहा था कि इंडिया की अभी तक की हिस्ट्री की सबसे बड़ी ये इन्वेस्टमेंट होने वाली है, 1.5 लाख करोड़ के आसपास का प्रोजेक्ट था। तो यहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से भी आज सोमवार को क्लियर कर दिया गया है कि ताइवान की जो फॉक्सकॉन कंपनी है और इंडिया की जो वेदांता कंपनी है उनके बीच में जो 19.5 बिलियन डॉलर्स की सेमीकंडक्टर जॉइंट वेंचर वाला जो डील होने वाला था उसका अब यहाँ विड्रॉ होने के बाद भी इसका इंडिया के जो प्लान्स है सेमीकंडक्टर के मामले में सेल्फ रिलायंट बनना, तो उसके ऊपर कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। एंड इसके अलावा अगर आप आते हैं थोड़ा सा नीचे, आप देखिए देखिए यहाँ पर वेदांता ने क्या रिट्रेट किया है, क्या बताया है। It is fully committed to its semiconductor fab project and we have lined up others partners to set up India's first foundry. तो यहाँ पर वेदांता ने क्लियर कर दिया है कि बेशक ये इन्होंने अपने जॉइंट वेंचर से अपने आप को विड्रॉ कर लिया है, बट उसके बाद भी कोई दिक्कत नहीं होगा। वेदांता 100% ऑनरशिप के साथ अब इसको क्या करेगा, आगे प्रोजेक्ट को चलाएगा। सेमीकंडक्टर का जो फैब प्रोजेक्ट है उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। इन्होंने और भी काफ़ी सारे पार्टनर्स के साथ ऑलरेडी बातचीत कर रखी है और वो लाइन में ऑलरेडी लगे हुए हैं।
एंड इसके बाद we will continue to grow our semiconductor team and we have the licence of production grade technology for 40 N M from a prominent integrated device manufacturer, Vedanta spokesperson told Business Today. Business Today को इन्होंने क्लियरली बताया। तो बेसिकली यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ क्लियर होनी चाहिए माइंड के अंदर कि जितने भी डेवलपमेंट्स हो रहे हैं स्टॉक में, यहाँ पर इसके वैल्यूएशन के ऊपर, इसके प्राइस के ऊपर कोई भी बैड इम्पैक्ट नहीं आएगा। आपके लिए बस अभी क्या है कि आपको अभी यहाँ पर आने वाले आ, कुछ दिनों के अंदर डिविडेंड यहाँ पर कंपनी की तरफ से अनाउंस हो जाएगा, आपको डिविडेंड मिलेगा, प्लस आपको प्राइस एक्शन का गेन भी अच्छा खासा मिलेगा। अगर आप ईयर टू डेट में देखते हैं तो स्टॉक हालांकि 10% नीचे गिरा हुआ है, बट अभी ये स्टॉक के अंदर बाय करने का एक सही लेवल है, सही लेवल पर स्टॉक कंसोलिडेट कर रहे हैं। यहाँ से 260 का स्टॉक एक मेजर सपोर्ट है, 260 का सपोर्ट यहाँ पर अगर स्टॉक तोड़ता है तो इसमें से हम लोग को एग्जिट करना पड़ेगा। एंड बॉटम में स्टॉक अगर 225 आता है फिर वहाँ से हम बाय करेंगे, बट ऐसा पॉसिबल होगा नहीं। 220 का सपोर्ट जो स्टॉक का है वो उसको स्टॉक तोड़ेगा नहीं। एक्सपेक्टेशन है कि स्टॉक यहाँ से फर्दर यहाँ से 20% से लेके 15% का हम लोग को अपसाइड दिखाए, और ऐसा होता है तो स्टॉक 325 से लेके 340 तक का लेवल हमको आने वाले कुछ दिनों में दिखा सकता है। बाकी इसके अलावा फर्दर कोई भी अपडेट्स आते हैं स्टॉक से रिलेटेड तो हम लोग आपके साथ वीडियो के द्वारा शेयर करते रहेंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much for listening, have a nice day.